दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे मंत्र के बारे में बताने जा रहा हूं जो कि भविष्य में कभी आपको अर्जेंट पैसा की ज़रूरत पड़ जाए और आप चारों तरफ मांग मांग करके थक जाएं, आपकी कहीं भी व्यवस्था नहीं बन पा रही हो, उस समय पर आप इस मंत्र का मात्र 11 बार जाप कर लें तो आपके लिए धन पैसा की कहीं से न कहीं से व्यवस्था हो जाएगी। और ये इतना पावरफुल मंत्र है, इसके प्रभाव से जिस व्यक्ति से आपने धन पैसा मांगा है वो व्यक्ति आपके घर खुद चल करके आकर के पैसा देगा। और दोस्तों, इस मंत्र को न कहीं सिद्ध करने की ज़रूरत है, न आपको कहीं जंगल में जाने की ज़रूरत है। आप इसे अपने घर पर ही बैठ करके थोड़ा पवित्र होकर के ऊपर वाले से ध्यान करके इस मंत्र का मात्र 11 बार जाप कर लें तो आपकी फरियाद तुरंत सुनी जाएगी। और दोस्तों, आपके लिए हर जगह से धन पैसा की व्यवस्था होगी। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें, जिससे कि हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं आपको एक बात और बता दूं, कुछ मंत्र ऐसे होते हैं जिन्हें शमशान में जाकर या घर पर या किसी मंदिर में जाकर के सिद्ध करना पड़ता है, तब जाकर के वो मंत्र काम करते हैं। और कुछ मंत्र ऐसे होते हैं जो कि बिना सिद्ध किए ही अपना प्रभाव तुरंत दिखाते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं, जैसे भगवान शिव जी का मंत्र है ओम नमः शिवाय, इसे सिद्ध करने की क्या आवश्यकता है? क्योंकि दोस्तों ये मंत्र जगत कल्याणकारक होते हैं। जैसे ब्रह्मा जी का मंत्र है ओम श्री ब्रह्मणे नमः, इस मंत्र को सिद्ध करने की क्या जरूरत है? और भी बहुत सारे ऐसे मंत्र हैं जो कि जगत कल्याणकारक मंत्र हैं, इनको सिद्ध करने की कोई भी जरूरत नहीं होती है। ये बिना सिद्ध किए ही अपना तुरंत प्रभाव दिखाते हैं। इन मंत्रों को केवल जाप करना होता है। तो दोस्तों, अगर आपको कभी किसी भी कार्य के लिए घर में बेटा बेटी की शादी है, या आप कोई नया बिजनेस खोल रहे हैं, या आपकी कहीं नौकरी लगने वाली है, उसके लिए पैसे की अति आवश्यकता है, ऐसे समय पर कोई भी व्यक्ति हर काम को अपने घर से नहीं कर सकता है, क्योंकि घर में भैया ऐसा कोई लखपति नहीं बैठा है जो कि हर काम वो अपने घर से कर सके, उसे कहीं ना कहीं से उधार लेना पड़ता है। ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है। जितने भी करोड़पति और लखपति व्यक्ति हैं उन पर भी बैंकों का तमाम कर्जा है, वो भी अपने घर से काम नहीं चला रहे। तो दोस्तों, अगर आपको ऐसे समय पर धन पैसा की आवश्यकता है और आपने सबसे मांग कर देख लिया और परेशान हो गए, लेकिन आपकी कहीं ना कहीं व्यवस्था नहीं बन पा रही है, तो दोस्तों ऐसे समय पर आप इस मंत्र का सहारा ले सकते हैं। इस मंत्र के प्रभाव से आपके लिए धन पैसा की कहीं से ना कहीं से व्यवस्था हो जाएगी। ये बहुत ही चमत्कारिक मंत्र है। तो दोस्तों, आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना करते हुए मैं आपको उस मंत्र के बारे में बताता हूं और वो आपको मंत्र कैसे जाप करना है इसकी पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में देने जा रहा हूं। तो दोस्तों, आप इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आपको जब सख्त ज़रूरत हो, आप जब संकट की घड़ी में हों और आप बिल्कुल परेशान हो चुके हों, आपकी कहीं भी व्यवस्था नहीं बन पा रही हो, उस समय पर इस मंत्र का जाप करें। ऐसा न हो कि आपको जब भी ज़रूरत पड़े हज़ार, दो हज़ार की, चार हज़ार की, आप उसी वक्त इस मंत्र का जाप करने लगे। तो दोस्तों, ये उस समय पर काम नहीं करता है और ये संकट की घड़ी में ही काम करता है। तो दोस्तों, वो मंत्र है ओम श्रीम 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 धन कुबेराय अस्माक धन देह देह स्वाहा। इस मंत्र को आप मात्र मन ही मन में ग्यारह बार जाप करें जिस वक्त आप संकट में हो, आपकी कहीं भी व्यवस्था नहीं बन पा रही हो, आप बिल्कुल दुखी हो चुके हो, इस समय पर इस मंत्र का आप जाप करें। भगवान विष्णु से और धन कुबेर महाराज से और माँ लक्ष्मी से आप रिक्वेस्ट करें कि हे माँ लक्ष्मी, हे धन कुबेर महाराज, हमारे पास संकट की घड़ी है और हमें अति आवश्यक पैसों की ज़रूरत है और हमारी कहीं भी व्यवस्था नहीं बन पा रही है, आप हमारे लिए कहीं से न कहीं से व्यवस्था करें। रिक्वेस्ट करके आप इस मन ही मन में इस मंत्र को ग्यारह बार जाप कर दें। तो दोस्तों, कुछ ही क्षण बाद जिस व्यक्ति से आपने पैसा मांगा है उस व्यक्ति से खबर आ जाएगी कि भाई आपके लिए धन पैसा की व्यवस्था हो गई है और आप धन पैसा ले लें और अपना काम चला लें। तो दोस्तों, इस मंत्र का आप संकट की घड़ी में जाप करें और इसका पूरा पूरा लाभ लें। तो आशा करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।